तो बीजेपी प्रत्याशी कैलाश विजयवर्गीय का एक बड़ा बयान सामने आया है। कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि राष्ट्र विरोधी बुराइयों को खत्म करने का वक्त आ गया है, जनता को राष्ट्रवादी पार्टी का समर्थन करना चाहिए। तो वहीं कैलाश यादव पर दिए गए बयान पर भी निशाना साधा। कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि कमलनाथ को अखिलेश यादव से माफी मांगनी चाहिए।
वे सब लोग जो देश विरोधी गतिविधियों में संलग्न और उनका समर्थन करते हैं और राजनीति में वोट मांगने जाते हैं, जनता को उनका विरोध करना चाहिए और राष्ट्रवादी पार्टियों का समर्थन करना। ये बहुत ही पीड़ादायक बयान था उनका किसी भी राजनेता के लिए। वो भी भूतपूर्व मुख्यमंत्री रहे अखिलेश, कोई छोटे मोटे नेता तो है नहीं, पर उनके लिए कांग्रेस के सीनियर लीडर का इस प्रकार का बयान शर्मनाक है। मैं समझता हूँ कि उन्हें इस बात के लिए माफ़ी भी मांगना चाहिए अखिलेश।
तो आखिर वो बयान क्या था, चलिए भी सुनवा देते हैं जो उन्होंने अखिलेश यादव को लेकर दिया था।
सर, अखिलेश यादव ने आरोप लगाया कि कांग्रेस ने धोखेबाजी की।
अरे भाई छोड़ो अखिलेश, अरे भाई छोड़ो अखिलेश, अरे भाई छोड़ो अखिलेश।
और चलिए आपको बता दें कि जिस तरह से लगातार इस पूरे मामले को लेकर जो स्थितियां बनी, लगातार बयानबाजियां भी यहां पर अपने को देखने को मिली। लेकिन चलिए इस खबर को थोड़ा सा और हम गहराई से समझते हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी अखिलेश सेन हमारे साथ जुड़ गए हैं। अखिलेश, देखा जाए जिस तरह से एक बयान पहले सामने आता है जहां पर साफ तौर पर कमलनाथ अखिलेश यादव पर निशाना साधते हैं, अब वो बयान राजनीतिक सियासी गलियारों में एक बड़ा रूप ले चुका है। खुद कैलाश विजयवर्गीय इस बयान को लेकर अब कमलनाथ पर निशाना साध रहे हैं। किस तरह की राजनीति अब इस बयानबाजी को लेकर गरमा रही है?
बिल्कुल दिनेश जी, जैसा कि कहा जाता है कि कैलाश विजयवर्गीय हमेशा अपने बयानों के माध्यम से ही चर्चा में रहते हैं। राष्ट्रीय स्तर के नेता है और विधानसभा एक से इंदौर से चुनाव भी लड़ रहे हैं और उसके बाद तमाम जो बयान है उनके लगातार जो है वो सामने आते रहे हैं। एक बार फिर कैलाश विजयवर्गीय ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने पहले तो दशहरे पर देशवासियों को शुभकामनाएं दी और उसके बाद जो देश बुराई जो ताकतें हैं उनसे लड़ने के लिए कहा। और सबसे बड़ी बात यह है कि लोकतंत्र ही सबसे बड़ा हथियार है और इन्हीं से जो देश बुराई जो करते हैं उन लोगों को कहीं ना कहीं पर सबक सिखाने का जो मौका है वो अब इस लोकतंत्र के महायज्ञ में ही है। और उसके बाद तमाम तरह के जो बयान उन्होंने देने के बाद जो जिस प्रकार से जो कमलनाथ ने अखिलेश यादव पर बयान दिया था, क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर इंडिया गठबंधन से सपा का भी गठबंधन है और उसको लेकर कहीं ना कहीं पर मध्य प्रदेश में सीटों को लेकर सपा और कांग्रेस के बीच में अनबन चल रही थी। कांग्रेस ने सपा को सीट देने से साफ तौर पर इनकार कर दिया था और जब यही बात मीडिया ने कमलनाथ से पूछने की कोशिश की थी तो उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि छोड़ो अखिलेश, अखिलेश कौन अखिलेश। और इसी को लेकर अब जो सियासी गलियारों में अब वो सरगर्मी है वो बढ़ चुकी है और यही कारण रहा कि जो कैलाश विजयवर्गीय ने देर रात कमलनाथ पर पलटवार किया और पलटवार करते हुए उन्होंने कहा था कि राष्ट्रीय स्तर पर इंडिया गठबंधन सपा का गठबंधन है और ऐसे में अगर कमलनाथ अपने सहयोगी दल का समर्थन नहीं करते तो कहीं ना कहीं पर जो उनकी जो पीड़ा है, जो सपा की पीड़ा है, तो वो एक पीड़ादायक भी बयान।
बिल्कुल साफ तौर और इसके बाद अखिलेश यादव ने भी एक कटाक्ष किया था।
कैलाश विजयवर्गीय ने यहाँ पर।
उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि आपके जो नेता हैं उनको थोड़ा सा आप कंट्रोल में रखिए, इस तरह की बयानबाजी ना करें। हालांकि अब ये माना जा रहा है कि दोनों मिलजुल कर मध्य प्रदेश में अब चुनावी मैदान में उतरने वाले हैं। चलिए।